जय हिंद फ्रेंड्स, आपका हमारा यूट्यूब चैनल UPSI Aditya Singh पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग आपका सबसे ज़्यादा जो पूछे जाने वाला प्रश्न है कि UP police constable, RPF constable और SSC GD के थ्रू जो वैकेंसी आता है, जिसमें कि आपका हम नाम लिख लिख लेते हैं कौन कौन सा फोर्स का रहता है। सीआईएसएफ का रहता है, सीआरपीएफ, फिर बीएसएफ, एसएसबी, उसके बाद आईटीबीपी और फिर एनआईए का भी कभी-कभी आ जाता है और एसएसएफ का भी आ जाता है, एसएसएफ का भी आ जाता है। तो आपके ये पोस्ट रहते हैं, ठीक है। आरपीएफ में तो आपका सिर्फ आरपीएफ और यूपी पुलिस में कभी-कभी पीएससी का भी आता है कुछ पोस्ट और सिविल का, लेकिन इस बार जो वैकेंसी आई है उसमें सिविल का। तीनों का अनुभव मेरे पास है। सीआईएसएफ में मैं आठ साल रहा हूँ और यहाँ पे आपका कांस्टेबल में नहीं आ, कभी एग्ज़ाम देने का मौका नहीं मिल पाया मुझे, ठीक है। और आरपीएफ में जो है इसका भी एक्सपीरियंस है, तो तीनों का कंपैरिजन करके बताएंगे कि क्या क्या बेनिफिट, किस में क्या बेनिफिट मिलता है, ठीक है। जैसे आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल है तो आपको हमेशा आपके स्टेट में पोस्टिंग मिलेगी। सबसे पहली चीज़, आप अपने स्टेट में रहेंगे। ये सोच के नहीं चलिएगा कि ज़िले के पास में होगा, लेकिन मैक्सिमम चांस रहता है कि आप दो ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर के पास में आ सकते हैं। कितना? दो ढाई सौ किलोमीटर के अंदर अधिकतर रहने को मिल जाता है। तो ये चीज़ आप दिमाग में बना सकते हैं। कभी-कभी हो सकता है चार पाँच सौ किलोमीटर दूर भी भेज सकता है। आरपीएफ में चांस रहता है कि आप अपना ज़िला छोड़ के, इसमें भी रहता है कि अपना डिस्ट्रिक्ट आरपीएफ में भी नहीं मिलता है, ठीक है। तो इसमें भी है कि आप जैसे मेरे पापा अभी बनारस में है, 200 किलोमीटर पड़ता है, ठीक है। और कभी-कभी दूर भी रहे, जैसे आपका अहमदाबाद, इन सब जगहों पे, तो यहाँ पे कंफर्म नहीं रहता है कि आप नज़दीक में ही रहें, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। तो इसका जो है प्लस पॉइंट जो है ये आप मान के चले, कभी मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है। और इस सब में सीआईएसएफ में जैसे होम जोन, जब आप लगभग नियम से तो है सात साल सर्विस कर लेंगे तो होम जोन मिल जाएगा, लेकिन आप मान के चलें कि दस साल बाद ही होम जोन मिलता है।
और बाकी का भी यूनिट वाइज पोस्टिंग होता है, तो ये मान के चलें कि दूर दूर ही रहना पड़ता है, ठीक है। तो इस हिसाब से हम देखेंगे तो इसका फ़ायदा यहाँ पे नहीं मिलता है। अब फैमिली जैसे कई लोग रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे भी आराम से रख सकते हैं, स्टेट में भी रख सकते हैं, और सीएसएफ में कुछ जगहों को छोड़ के आप अधिकतर जगह लगभग फैमिली रखने को मिल जाता है। लेकिन बाकी में आपका एसएसएफ में भी तो आप रख लेंगे, ठीक है, लेकिन बाकी में जो है कुछ जगहों पर रखने को मिल जाता है, लेकिन आपको इसके बदले में अच्छा खासा अमाउंट में सेंट्रल गवर्नमेंट अच्छा खासा पैसा मिलता है। तो आप अगर जैसे तीन कैटेगरी के होता है, X category, Y category, Z category, तो इस कैटेगरी में से जिस शहर का आप चाहेंगे, जहाँ पे आप अपना परिवार रखेंगे वहाँ पे किराए का वो लगाएंगे तो आपको एचआरए मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? एचआरए जो है आपको अलाउंस मिल जाएगा, हाउस का मतलब घर का भत्ता जो है आपको अपने परिवार के लिए। अब हम लोग बात कर लें कैंटीन का। कैंटीन तो जो सीपीसी कैंटीन है 2019 से लगभग यूपी पुलिस में भी है, अधिकतर आपके जो पुलिस लाइन होते हैं यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ भी आपका सीपीसी कैंटीन मिल जाता है आरपीएफ में भी, और यहाँ पे भी आपको सीपीसी कैंटीन मिल जाता है। फिर हम लोग बात करें MEDICAL सुविधाओं की, तो आपके परिवार को यहाँ पे पाँच लाख तक का MEDICAL जो होता है फ्री होता है हर साल जो है यूपी पुलिस में। आरपीएफ में आपका MEDICAL, यहाँ भी MEDICAL की सुविधा होती है, लेकिन ये फिक्स नहीं होता है कि आप इतना तक, लिमिट नहीं होता है। यहाँ पे भी आपका MEDICAL जो है फ्री होता है आपको और आपके परिवार को। फिर SALARY की बात करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा SALARY कम मिलता है। क्यों? क्योंकि जो भत्ता होता है, जो भत्ते होते हैं यहाँ पे कम होते हैं। जैसे आपका खाने का जो भत्ता है यहाँ पे लगभग पंद्रह सौ ही है, बाकी आरपीएफ हो गया ये सब यहाँ पे आपके लगभग लगभग खाने के भत्ते लगभग मैं बता रहा हूँ पचास सौ रुपये का अंतर भी हो सकता है, तो लगभग कितना है यहाँ पे चार हज़ार है। और यहाँ पे आप जब अच्छी जगहों पे रहोगे तब एच आर ए चौबीस सौ मिलेगा। जैसे कानपुर लखनऊ सिटीज़ में रहोगे तब कांस्टेबल को चौबीस सौ है, लेकिन इन सब जगहों पे जैसे मान लो आप लखनऊ में हो या कानपुर में हो, आपका मतलब परिवार है तो लगभग लगभग छः हज़ार प्लस ही मिलेगा, ठीक है। लग यहाँ पे मान के चलो छः हज़ार प्लस के करीब में, ठीक है। एक मैं क्या चीज़ बता रहा हूँ, एचआरए के बारे में बता रहा हूँ। फिर अगला हम लोग बात करें बेनिफिट का, तो जैसे टीपीटी ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है, तो इन सब जगहों में जो आपके बड़े शहर हैं जैसे गाज़ियाबाद हो गया, कानपुर हो गया, लखनऊ हो गया, कोलकाता, दिल्ली, मुंबई, फिर साउथ के कुछ आपके शहर हो गए, वहाँ पे डबल टीपीटी मिलता है, ठीक है। तो लगभग मान के चलिए टीपीटी वो चार हज़ार के करीब मिलता है, चार हज़ार से ऊपर ही लगभग, ठीक है, क्योंकि डबल टीपीटी मिलता है, फिर उस पर डीए भी मिलता है, तो चार पाँच हज़ार के करीब में टीपीटी जो है बन जाता है, आरपीएफ में भी और यहाँ पे भी। और यहाँ पे टीपीटी सिर्फ आपको जो कांस्टेबल का नहीं पता, एसआई का जो है मोटरसाइकिल भत्ता मिलता है लगभग आठ सौ, जब दो साल सर्विस पूरा हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये आपका निगेटिव पॉइंट मैं मानूंगा ये चीज़। फिर मैं ऊपर से मिटाता हूँ, फिर और बेनिफिट्स के बारे में बात करते हैं। हम लोगों ने बात कर लिया इन सब चीज़ों का। अब यहाँ पे बेनिफिट, यहाँ पे भी आपका तेरह महीने का SALARY मिलता है, यहाँ पे भी तेरह महीने का और यहाँ पे भी तेरह महीने का SALARY जो है, ये चीज़ तीनों में आपका सेम हो जाएगा। फिर बात करें बच्चों का, तो यहाँ पे कोई चीज़ एजुकेशन के लिए बच्चों के लिए फीस नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे दो बच्चों के लिए आपका आ, क्लास आप मान के चलिए यूकेजी से, ठीक है, क्लास यूकेजी से आपको एक बच्चे के लिए लगभग तीस हज़ार रुपये, पहले सत्ताईस हज़ार कुछ था, अब बढ़ाया गया है, ठीक है, ए, मेरे ख्याल से इकतीस हज़ार बत्तीस हज़ार हुआ है क्या, तो एक बच्चे का तीस हज़ार, यानी अगर आपके दो बच्चे हैं तो ये साठ हज़ार हो जाएगा। तो बारह से मल्टीप्ल बारह से डिवाइड करेंगे तो इसमें आपको हर महीने पाँच हज़ार का समझिए फ़ायदा होगा, हर महीने पाँच हज़ार का फ़ायदा होगा। यहाँ पे ये पाँच हज़ार कम मिला, देखिए यहाँ पे कई तरीके पाँच हज़ार एक कम हो गया, फिर आपका टीपीटी लगभग चार हज़ार, पाँच चार नौ हज़ार ये हो गया, ठीक है। उसके बाद खाने में भी पच्चीस सौ कम है, तो ग्यारह हज़ार लगभग ये हो गया, ठीक है। और भी जैसे यहाँ पे देख लेते हैं आरपीएफ में, ठीक है, आरपीएफ में भी है, और यहाँ पे भी आपके बच्चे को पढ़ने को, दो बच्चों को पढ़ने को मिलता है, क्या यहाँ पे भी दो बच्चों को पढ़ने के लिए मिलता है। फिर आगे बात करते हैं पढ़ने के अलावा।
जैसे यहाँ पे छुट्टी से आने जाने का टिकट का ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक बार तो फुल मिलता है, फुल किराया, ठीक है। यहाँ पे आरपीएफ में तो आप जैसे छुट्टी से आते जाते रहते हैं तो, तो ट्रेन में तो सफ़र वैसे भी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं बताऊं SSC GD में आपको साल में मान के चलिए एक बार तो पूरा फैमिली के लिए, एक बार तो पूरा आपके लिए और आपको फैमिली के लिए मिलेगा, और अगली बार जो है सिर्फ आपको मिलेगा, ऐसा है, ठीक है। मतलब एकदम एक्यूरेट मैं जब था तो ऐसा था 2021-21 में, अभी भी लगभग ऐसा ही होगा, ठीक है। फिर और क्या चीज़ें बची हैं, एक आध चीज़ और बची है, हाँ यहाँ पे दस हज़ार जो है आपको यूनिफॉर्म अलाउंस मिलता है पर ईयर। क्या दस हज़ार रुपये पर ईयर यूनिफॉर्म का अलाउंस मिलता है। यहाँ पे लगभग छः हज़ार कुछ रुपए मिलते हैं, छः हज़ार कुछ रुपए हम लोगों को मिले थे यूनिफॉर्म का। यहाँ भी आपको दस हज़ार मिलता है यूनिफॉर्म का। फिर यूनिफॉर्म का हो गया। अब बात कर लिया जाए अगर ड्यूटी का, तो देखिए निश्चित ही मैं बोल सकता हूँ कि इन सब जो पोस्ट की ड्यूटी है, ठीक है, टफ होता है। चाहे आरपी आरपीएफ का तो थोड़ा आसान भी होता है, लेकिन इन SSC GD का जो ट्रेनिंग हो, चाहे ड्यूटी होता है, टफ होता है। चाहे आप ट्रेनिंग की बात करें, चाहे आप ड्यूटी की बात करें, टफ होता है यूपी पुलिस के मुकाबले। अगर आपको कंप्यूटर नॉलेज है, अच्छा खासा नॉलेज है, तो आप सीआईएसएफ में ऑफिस का काम पकड़ सकते हैं, ठीक है। ऑफिस का काम पकड़ लेंगे तो आसानी से आप अपना टाइम काट सकते हैं। फिर यहाँ पे भी अगर आपको कंप्यूटर नॉलेज है तो आपको ऑफिस का काम मिल जाएगा और बहुत आसानी से आपका समय कट जाएगा। आप अगर काम सीख लेते हैं तो ऑफिस में आप ड्यूटी कर सकते हैं। तो मूल चीज़ें यही रहती हैं। बाकी SALARY का मतलब सेंट्रल फोर्स की अपेक्षा SALARY का अंतर रहता है, ठीक है। तो अगर आप होम स्टेट में रहना चाहते हैं, परिवार के साथ रहना चाहते हैं, तो निश्चित ही यूपी पुलिस आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि सेंट्रल फोर्स में जाना, तो SSC GD के थ्रू जा सकते हैं। एसएसएफ भी यहाँ पे बहुत अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि इसका जॉब अधिकतर सिर्फ दिल्ली में रहता है, ठीक है। इन सब फोर्स के थ्रू आप एनएसजी में, एसपीजी में, इन सब में भी जा सकते हैं, एनडीआरएफ में जा सकते हैं।
ठीक है। इन सब जॉब के थ्रू आप अगर एनएसजी में जाना चाहते हैं, एसपीजी में, इन सब में जा सकते हैं, ठीक है। एनडीआरएफ में जा सकते हैं, वहाँ पे SALARY भी एक्स्ट्रा मिलता है। फिर अगर आप कोच बनना चाहते हैं जैसे, तो ये तो यहाँ भी ऑप्शन रहता है, यहाँ भी ऑप्शन रहता है, यहाँ भी ऑप्शन रहता है। जैसे आप मतलब पीटी का कोच बनना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, पीटी टीचर या ड्रिल टीचर, ठीक है, तो हर जगह ये ऑप्शन रहता है। जो बेनिफिट हो सकते थे मैंने आपको बताया ही, तो यही आपका मेन रहता है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से तो अगर आपका यहाँ भले ही SALARY कम है, लेकिन आप यहाँ पे परमानेंट अपना परिवार के साथ रह सकते हैं। कभी भी कोई दिक्कत होता है तो अधिकतर जो है अपने परिवार के टच में रह सकते हैं, कुछ केसेस को छोड़ के कि छुट्टी ना मिले, ठीक है। बाकी छुट्टी का दिक्कत तो लगभग हर जगह रहता है। यहाँ पे थोड़ा एक चीज़ बेनिफिट मिलता है कि हर महीने में तीन दिन जो है लगभग मतलब रेस्ट मिलता है। तो उस रेस्ट में आप चाहें तो हर महीने मंथली आप घर आ जा सकते हैं। अगर दो तीन सौ किलोमीटर के अंदर में घर है तो हर मंथली अपना घर पे विजिट कर सकते हैं। तो इसका बेनिफिट ये रहता है आरपीएफ का, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। बाकी अगर आपको फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो वीडियो में कमेंट करके आप मेरे से पूछिएगा, मैं आपका कमेंट को दूर करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। और अगर आप इस वीडियो को हज़ार लोग से अधिक देखते हैं और कम से कम सौ लोग लाइक करते हैं तो मैं अगला वीडियो जो है यू यूपीएसआई का और सीपीयूएसआई और आरपीएफएसआई का कंपैरिजन करके आप लोगों को बताऊंगा। Thank you.